भगवान श्री राम की जयंती के शुभ अवसर पर अयोध्या नगरी में अद्वितीय धार्मिक उत्सव का आयोजन किया गया। रामनवमी के पावन दिन पर रामलला का सूर्य तिलक दोपहर 12 बजे से हुआ। इस अवसर पर श्रद्धालुओं ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही उनका जन्म भी मनाया। सूर्य तिलक की अनोखी महिमा को साक्षात करते हुए रामलला के मस्तक पर तीन मिनट तक नीली किरणें पड़ी। यह मान्यता है कि सूर्य तिलक के साथ ही भगवान राम का अवतरण होता है। पहले जगत गुरु राघवाचार्य ने इक्यावन कलशों से भगवान रामलला का अभिषेक किया, जिसके बाद श्रद्धालुओं ने मंदिर में आरती की। इस अवसर पर मंदिर के कपाट सुबह साढ़े तीन बजे खुल गए, जिससे श्रद्धालुगण बीस घंटे तक दर्शन कर सके। राम जन्मभूमि परिसर में लगी लंबी लाइनें देखकर साफ होता है कि रामलला के आगमन का जोरदार स्वागत किया गया है। श्रद्धालुगण गुलाबी वस्त्र पहने हुए रामलला की और जो सोनू के मुकुट से भव्य हारों से सजे हुए थे, पूजा करते हुए दिखाई दिए। आपको बता दें कि सूर्य तिलक की अष्ट धातु से पाइप बीस पाइप से पैंसठ फीट लंबा सिस्टम तैयार किया गया था, जिससे रामलला के मस्तक तक किरणें पहुंचाई गई। इस उत्सव में अब तक छह लाख श्रद्धालु अयोध्या पहुंच चुके हैं। इस अवसर पर भगवान राम की पूजा में गुलाब, कमल, गेंदा, चंपा, चमेली जैसे फूलों का प्रयोग किया गया है। इन फूलों से बने दिव्य हार भी उनको पहनाए गए हैं। यह धार्मिक उत्सव न केवल अयोध्या के निवासियों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, बल्कि विभिन्न भागों से आए श्रद्धालुओं के लिए भी आनंदमय समारोह है।